हेलो एवरिवान आई होप आप सब अच्छे होंगे आप लोग का स्वागत है मेरे चानल में तो फ्रेंट्स 2021 आप सब के और हम सब के जीवन में इतनी खुशियां लेकर आए कि आप और हम अपने पुराने गम बिल्कुल भूल जाए तो मेरी तरफ से इतना ही कहोंगी बहुत बहुत शुब कामना है और भगवान सब को इतनी खुशियां दे कि हम गम की तरफ बिल्कुल जाख ही ना पाए कि क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था और 2021 ने बहुत कुछ लोगों का छीना है नोक्रियां छीन गई है और इतना देखे चार चार पांच पांच महिने हो गए किसी की कंपनी नहीं खुली है जिनकी पेमेंट तक भी नहीं मिली है बहुत बड़ी बात है ये और इतना ही कहोंगे कि भगवान ने स्वस्थ रखा है ऐसे टाइम पे भी हम सबको बहुत बड़ी बात है तो इसलिए गम की तरफ ना जाके इतना इंजॉय करें नए साल में क कि हम इस टाइम स्वस्थ है उनकी भगवान की किरपा से हम बहुत स्वस्थ है इस बीमारी को होते हुए भी बहुत बड़ी बात है और देखिए पहले वाले पल तो कभी भी वापस नहीं आ सकते आप चाहे कितना भी खर्च कर लीजे कितनी भी कुछ भी कर लीजे जो एक फ उसके बाद मैंने पहली बार इस तरीके से इंजोई किया है क्योंकि मेरे हजबेंड को भी पसंद नहीं है मतलब मेरे हजबेंड को भी मतलब भी भाड में जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो इसलिए हम उनको नहीं फोर्स करते हैं कि घुमा लाइए वो करिए तो घर वही हम इंजोई करते थे और इस बार मैं अपने मायके में हूँ तो बेटी बहुत कह रही थी वही मॉल घुमाला मॉल घुमाला ज्यादा कुछ नहीं तो लेकिन करोना की वज़े से मैं मना कर रही थी लेकिन मेरे घर के बिल्कुल दस मिनट के रस्ते पर ही मॉल भी बना है न मैं घर पर किया और किस तरीके से किया वह मैं आप लोगों को दिखाती हूं तो फ्रेंट्स एक बार फिर से बोलूंगी कि नए साल की बहुत-बहुत शुब कामना है मेरी तरफ से आपके जीवन में और हमारे जीवन में बहुत-बहुत खुशिया हो और प्लीस अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सस्क्राइब जरूर कर दीजे और जो नए हैं उनसे भी हाज जोड के रिक्वेस्ट करती हूं लाइक एंड सस्क्राइब जरूर कर दीजे और आगे शेर भी कर दीजे और मेरी नेक्स्ट वीडियो का प्लीस वेट कीजेगा मैं मिलू को लेके आए हैं यहां पर मॉल में घुमाने के लिए तो यह देखिए अभी तयार हो रहा है और यहां पर सीटे लगा दी गई है बैठने के लिए और यहां यह पूरी रोड बहुत चलती हुई थी ट्रैफिक वगरा सब बंद कर दिया है और यहां पर बिल्कुल भी अब पूरा तयार हो जाएगा क्योंकि अभी तो यह स्टार्टिंग है तो यह देखिए यह इस तरीके से यहां पर मॉल बन चुका है और अभी काम चल रहा है और यहां पर यह इस टॉल टाइप में बना दिये गए हैं और अभी चालू नहीं हुए तो एक दो ही हुए हैं और बस यह जब पूरा स्टॉल तयार हो जाएगा तो यहां पर खाने पीने की चीजे सब लग जाएंगी और यह उपर से दिखारियों मैं देखिए तो देखें फ्रेंड्स यहां पर हम पहुच गए हैं और यह बहुत बड़ा सेंटर बनाया हुआ है यहां पर तो लोग फोटो खिचवा रहे हैं इसके बरावर में और काफी इंजॉयमेंट कर रहे हैं लोग सब एक हाउस वाइफ को बहुत कम घूमने को मिलता है अपनी स्पॉंसबाल्टी वो पूरी निभाती है लोग डाउन में भी देखिए जब सब घर पर थे उसने एक हस्ते वे फिर भी अपनी डूटी को पूरा किया है उसकी कोई छुटी नी थी कोई लोग डाउन ने था वो घर पर अपनी रहकर पूरी डूटी कर रहे थी और थोड़ा बहुत निकलती है वो तो आज जैसे हम भी निकले हैं और बस मैं बच्चों को लेके थोड़ा सा इंजॉयमेंट कराने लाई हूँ ताकि बच्चे जाते हैं मुझे एक टाइम में घूमना बहुत पसंद था बट घर की जिमेदारियों की विज़े से मैं बहुत कम जाती हूँ क्योंकि आके फिर वोई थकावट में काम करना हर चीज बच्चे को भी देखना तो बहुत कम होता है मेरे साथ तो इसलिए मैं बहुत कम जाती अब भार और अब मैं यहां भावी के साथ हूँ तो मैं आ गई हूँ और मेरी मम्मी काफी बीमार है वह जादा देर चलने ही सकती है नहीं तो अगर वह ठीक होती तो हम उन्हें भी साथ लेकर आते क्योंकि वह भी विचारी घर पे ही रहती हैं बिल्कुल भार नहीं जाती ह कईँ हैं और जब वह ठीक थीं hospitals कूंण मांस ऑप अठीक मुझे बहुत यादा थै he नहीं नहीं देखतेका लकाव लेकिन बीमारी के चलते वी जादा दूर नहीं चल सकती हैं बस थोड़ी दे घर में ही इधर उदर थोड़ा बहुत ही पांट देस मिनट के लिए वह खड़ी हो पाती हैं हुआ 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 है तो यहां पर हम विंडो शॉपिंग कर रहे हैं और यहां पर मेरा बेटा अपना इंजोई कर रहा है वह गाणियों पर बाइक पर बैठ के इंजोई कर रहा है और बस यहां पर हम घूम रहे थे और फिर मेरी बेटी इंजोई कर रहे हैं यहां पर वीडियो और फोटो शूट करके तो मैंने कर जो भी पल है जो भी खुशिया है बटर लो जिसमें आपको खुशी मिलती है कर लो तो यहां पर मैं बेटे के लिए टाउजर ले रही थी तो मैंने एक ही लिया है और क्योंकि मैंने का पहले एक ही ले लेती हूँ क्योंकि अभी इस पर पास बहुत सारे हैं फिर छोटे हो जाते हैं बढ़ते हुए बच्चे के इसलिए मैंने एक ही लिया और यह देखिए अपनी पूरी मस्ती में घूम रहा है यहां पर फिर हम घर आ गए थे और घर आने के बाद भावी बना रहे हैं चाए और उन्होंने साथ में चाए के साथ पापड तल दिये हैं तो बस अब हम चाए और पापड का इंजोई करेंगे भाई ओफिस गया हुआ है वह यहां पर नहीं है जब वह आजाएगा तब हम इंजोई करेंगे फिर और तो आजाएए आप लोग भी गरम गरम चाए और पापड खा लिजिए तो यहां पर ममी डाल रही थी अपने बालों में तेल इतने में मोसी जी का फोन आ गया नियर विश करने के लिए तो ममी अपनी सिस्टर से बात कर रही है यहां पर और बस हम यहां पर चाए और गरम गरम पापड खा रहे हैं और इंजोई कर रहे हैं तो चाय और पापड के बाद हम आगे थे रसोई में और चलिए मैं दिखाती हूँ भावी अब क्या बना रही है नाइट में अब या बवी पूदिया इसमें चानीर है मुवफली है साब धनिया है चिली फ्लेक्स है ग्रीन चिली है हरा धनिया है अब यारा रोट डालो ग्यूशा लेचिर कोई नहीं अब कर दो कर दो कर दो को मैं यहां पर लेकर आए ति तिल के अरृग्वुड के लड़ू यह बहुत ही सुअ मुरैना के तो यह नामी है यहां के तो मैं यूशा थो तरह के गॉन्दक और यह वाले तो यह खाने बहुत ही अच्छा है तो पहले हम भगवान जी का निकाल रहे हैं और अभी बेटा मेरे पीछे पड़ा हुआ था कि पहले मुझे दो मैने करने ही पहले भगवान जी का निकालना है फिर आपको मिलेगा और यहां पर देखें भावी ने बना दी है टिकी तयार हो और भगवान जी का निकालने के बाद फिर मैं ममी पापा को दे रही हूं तो फ्रेंड्स आप लोग भी मुह मिठा कर लीजे नए साल पर है अलो फ्रेंड्स आजाई टिकी खालीजे बर्गर बन रहे है करम करम कि बन रही है बावर की लग रहे हैं किया बन रही है आज बन रहे हैं बर्गर टिक्की तो आज है आप लोग भी गरम-गरम खा लीजे यहां भावी बना रही है तो यह देखिए गरम-गरम और जाता हुआ साल बाई-बाई और नए आने वाले साल के लिए सबको सुबकामना है मेरी तरफ से आज 31 तारीक है आज इसलिए हम घर पे पाटी कर रहे हैं कहीं भी नहीं गए हैं घर पे इंजोड़ सुद खाना एकदम अरा मांज़ा ला देखि जाओ अख़ार ले क्या हुआ कहा है तो देखिए फ्रेंड्स मेरी बेटी खा रही है और आप लोग भी गर्म घरम खाली थे देखिए गर्म घरम टिक्की बहुत ही स्वाद लग रही है कैसी लग रही बाई-बाई-बाई-बाई-बाई-बाई- काजूं dolor इस ब्रिप्सटमेध मां आसे लगता है कि कह मैं इसमें क्या-क्या डाल ul घंडूर में का जू फ्रेंग परिंडय अग ड दिया तो मैंने एक तरफ बर्गर पे मियोनीज लगा दी है टमाटर प्याज रख दिया है और ठिककी ठोड़ा सा उस पे चाट मसाला डाल दिया था और दूसरी तरफ मैं लगा रही हूं यहां पे हरा धनीय की चटनी और ये मैंने टिककी पे भी मियोनीज लगा दी है अच्छे से और यह देखिए मैंने बर्गर रख दिया है और नॉन इस्टिक तवे पे मैंने बटर डाल दिया है अच्छे से और अम मैं इसमें बर्गर रख दूँगी और बहुत ही टेश्टी बना था और बहुत स्वाद लग रहा था तो आप इस तरह ट्राइ कर सकते हैं घर में तो यह देखिए मैं जो किनारे हैं यह भी अच्छे तरीके से से करी हूँ तो आज यह आप लोग भी बर्गर गरम-गरम खा लिजे तो सर्दी में यही चीज़े अच्छी लगते हैं और इन चीजों का स्वाद भी तब बढ़ता है जब संग पूरा परिवार साथ में होता है तो फ्रेंड्स खाना खाने के बाद सफाई करने के बाद रस किचन वगरा की हम आ गए हैं पर पहलने तो हमने का चलो थोड़ा सा हैवी खाया है तो घूम आते हैं और थोड़ा साम डोगी के लिए लेकर आये थे ब्रैड और रोटियां तो हमने करने का चलो सड़ी है तो घूमते घूमते उनको भी दे आते हैं थोड़ा सा और यह देखिए पीछे-पीछे आ रहे थे और यह देखिए हमारे हां नियर पे यह लाइटिंग लगी हुई थी और अभी रोड़ खोदी हुई है यह बिल्कुछ सही थी तो यहां पेसीवर व कि और घर आने के बाद बच्चे और भावी इंजॉय कर रहे हैं बैलोन से खेल रहे और मम्मी पापा बैठे वे आगे वाले रोम में वो देख रहे हैं मम्मी देख रही है अपना favorit serial पिग बॉस जो कि मेरा भी खाव लेकिन इस साल मैंने बिल्कुल भी नहीं देखा क्योंकि देखिए एक बार अगर देखने लग जाओ तो पूरा टाइम वेस्ट हो जाता है तो मैंने बिल्कुल भी नहीं देखा आपकी बार क्योंकि मैंने का एक बार देखना शुरू कर दिया तो चसका भी कि यहां पर देखें बेटा भी कितना इंजॉइमेंट कर रहा है बहुत खुश हो रहा है यह चोटी-चोटी खुशियां ही होती है जिनको हम समेट सकते हैं जिनको हमसे कोई चुरा नहीं सकता और यहीं पल होते हैं खुशियों के तो यहां से इंजॉयमेंट करने के बाद हम भाई भावी के रूम में चले गए थे क्योंकि यहां पे पापा को आ रही थी नीद क्योंकि बारा बजने वाले थे और मम्मी थोड़ा सा अपना सत्यॉयोंक देख reliability थी तो उनको disturbance हो रहा था तो फिर हम नेका चले हम उपर चलनके श्यॉयमेंट करने थे थे थोड़ा सा नइण आर्ट साथ, छे, पांच, चार, तीन, दो, एक, Happy New Year! Happy New Year, यार! इस कितना है थे पोने सी कि? आवस मैं कर दो पोने वाइपी नियर! Happy New Year! Happy New Year! आवस कि लूते हैं